Hi everyone, my name is Nidhi Bhatnagar and welcome you all in this channel. तो आज के वीडियो में हम क्या सीखेंगे? आज हम करेंगे class 5 का SSt का chapter number 15 India wins freedom, यानी कि भारत ने किस तरह से स्वतंत्रता जो है वो अर्जित की थी, किस तरह से भारत स्वतंत्र हुआ था। अब इस चैप्टर में India wins freedom में हम सबसे पहले पढ़ेंगे भाई टूवर्ड्स इंडिपेंडेंस, यानी कि जब हम इंडिपेंडेंस की तरफ बढ़े तो हमने क्या क्या किया। पार्टीशन ऑफ बंगाल हुआ, स्वदेशी एंड बाइकॉट मूवमेंट हुआ, राइज ऑफ रेवोल्यूशनरीज यानी क्रांतिकारियों का जन्म हुआ एक तरीके से, रोल ऑफ महात्मा गांधी के बारे में हम पढ़ेंगे, महात्मा गांधी का क्या भाई रोल रहा, जवा और जलियांवाला बाग मैसकेयर वो नरसंहार क्या था, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में क्या हुआ था, साइमन कमीशन क्या था, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट क्या था, क्विट इंडिया मूवमेंट क्या था and role of Subhash Chandra Bose क्या था। और फाइनली लास्ट में क्या होगा, India wins freedom, यानी कि भारत को जो है स्वतंत्रता मिल जाएगी। तो चैप्टर को स्टार्ट करते हैं टूवर्ड्स इंडिपेंडेंस, यानी कि स्वतंत्रता की तरफ। In the previous lesson you read till the information till the formation of Indian National Congress. अब जो पिछला चैप्टर था ना, हमने उसमें कहाँ तक पढ़ा था, हमने पढ़ लिया था कि भी किस तरीके से इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है वो बनती है। दिस लेसन कंटिन्यूज, अब ये लेसन कंटिन्यू होता है और हमें क्या करता है, इन्फॉर्म अस, हमें इन्फॉर्मेशन देता है about all the major events, जितने भी बड़े बड़े इवेंट्स हुए थे until the freedom was attained by India. यानी कि जब तक हमें स्वतंत्रता नहीं मिली थी ना, उससे पहले क्या क्या हुआ था उसके बारे में हमें ये चैप्टर बता रहा है। सबसे पहला पोर्शन आता है हमारा पार्टीशन ऑफ बंगाल का, यानी कि बंगाल का पार्टीशन हुआ, बंगाल को भारत से अलग किया गया। कब किया गया? In 1905। The British decided to divide और पार्टीशन बंगाल। ब्रिटिश ने डिसाइड किया कि भाई बंगाल को पार्टीशन किया जाए, बंगाल को टुकड़ों में विभाजित किया जाए। One half was to have a large majority of Muslim while other half was have a majority of Hindu. अब बंगाल का पार्टीशन करने में उन्होंने क्या किया कि आधा हिस्सा ऐसा रखेंगे कि जिसमें मुस्लिम ज़्यादा हो और आधा हिस्सा ऐसा रखने का सोचा जिसमें हिंदू ज़्यादा हो। This move angered the, angered the people as they felt that the British were preventing Hindus and Muslim from uniting against them. अब ये समझ में आ रहा था हिंदुस्तानियों को कि इससे बहुत ज़्यादा नाराज़ हो गए लोग। क्यों नाराज़ हो गए? क्योंकि उन्हें ये समझ में आ गया था, उन्होंने ये महसूस कर लिया था कि जो ब्रिटिश हैं ना, अंग्रेज़ जो हैं, वो क्या कर रहे हैं, हिंदू और मुस्लिम को यूनाइट होने से प्रिवेंट कराना चाहते हैं, यानी बचाव करना चाहते हैं। इस बात से उनको लग रहा है कि हिंदू और मुस्लिम जो हैं वो अगर एक हो गए ज़्यादा तो क्या होगा, इनका नुकसान हो जाएगा। लास्ट में हुआ भी यही कि सब एक हो गए तो ये लोगों को भगा दिया। ठीक है, तो यहाँ यही कहानी चल रही है। To protest against the partition, जब पार्टीशन का जो है प्रोटेस्ट हुआ उसके अगेंस्ट मतलब लोगों ने क्या क्या आवाज़ उठाई, मुस-, इन्होंने कर दिया कि भाई हिंदुओं का और पाक-, मुसलमानों का अलग-अलग बंग-, जो है बंगाल का पार्टीशन कर दिया। लोगों ने इसके खिलाफ खूब आवाज़ उठाई। एंड द कांग्रेस लॉन्च्ड, कांग्रेस ने क्या लॉन्च किया, Swadeshi and boycott movement. Swadeshi and boycott movement क्या था? स्वदेशी मतलब अपने ही देश की चीज़ों को यूज़ करो और बाइकॉट का मतलब होता है इनका जो सामान है वो मत यूज़ करो।
Swadeshi and boycott movement the Swadeshi movement encouraged people to use goods made in India. Swadeshi movement में लोगों को ये एनकरेज किया गया कि वो यूज़ करें जो सामान इंडिया में बना हो, केवल भारतीय सामान को यूज़ किया जाए। एट द सेम टाइम उसी टाइम टाइम पर people were encouraged to boycott British goods और पीपल जो लोग हैं उनको एनकरेज किया गया कि भैया विदेशी चीज़ों का बाइकआउट कीजिए। The Swadeshi and boycott movements got a massive response from the public. अब इस स्वदेशी एंड बाइकआउट मूवमेंट से लोगों को, लोगों का बहुत रिस्पॉन्स मिला, मतलब बहुत सारे लोग इसमें शामिल हो गए। Huge bonfires were lit in which foreign goods were burnt. बहुत बड़ी बड़ी जगह आग लगा दी गई जिसमें फॉरेन गुड्स को जला दिया गया। Many women and students came forward. बहुत सारी औरतें और बहुत सारे विद्यार्थी जो हैं आगे आए पार्टिसिपेट करने के लिए इन these movements. In movements में मतलब बहुत सारे बच्चों ने भी मूवमेंट में पार्टिसिपेट किया और बहुत सारी लेडीज़ ने भी किया। The British tried their best to suppress these movements. अंग्रेज़ों ने तो पूरी कोशिश कर ली कि किसी तरीके से इस मूवमेंट को दबाया जाए। And were alarmed by the uproar over the partition of Bengal. और वो बहुत ज़्यादा चौकन्ने हो गए कि भाई पार्टीशन ऑफ बंगाल हमने किया और लोग किस तरीके से हमारा विद्रोह कर रहे हैं, तो वो इससे अब काफ़ी चौकन्ने हो गए। दे इवेंचुअली धीरे धीरे उन्होंने डिसाइड किया to reunite Bengal in 1911। उन्होंने कहा 1911 में कि हम बंगाल को रीयूनाइट कर देते हैं, भैया ये पब्लिक तो मानेगी नहीं। तो फाइनली अंग्रेज़ इस चीज़ में हार गए और उन्होंने वापस दोबारा से 1911 में जो है उसको मिला दिया। 1905 में अलग अलग किया था, बंगाल के दो भाग बांटे थे, 11 में आकर मिला दिया वापस। राइज ऑफ रेवोल्यूशनरीज, यानी कि किस तरीके से क्रांतिकारियों का उदय हुआ। क्रांतिकारी कौन होते हैं? जो क्रांति करते हैं, जो इनके विरुद्ध में खड़े हुए थे लोग। ड्यूरिंग द सेम टाइम, उसी समय क्या होता है, बंगाल विटनेस्ड है द राइज ऑफ रेवोल्यूशनरी का, मतलब उस समय बहुत सारे रेवोल्यूशनरीज का राइज होता है, उनका उदय होता है। You have read about the methods used by the moderates and radicals. अब आपने पढ़े हुए हैं मेथड्स जो कि मॉडरेट्स ने भी यूज़ किए थे और रेडिकल्स ने यूज़ किए थे। मॉडरेट्स कौन थे? जो बहुत ही जो है इनको आ, समझाने की कोशिश करते थे अंग्रेज़ों को कि भी ये गलत है, ऐसे मत करो वैसे मत करो, उदारवादी एक तरीके से। और रेडिकल्स कौन थे? क्रांतिकारी, जिनका एक ही तरीका था, मारो काटो समझाओ इनको, ये प्यार से सुनने वाले नहीं हैं। ठीक है, ब्रिटिश को ये क्या कराना चाहते थे, accept their demands for for the welfare of Indians, यानी इंडियंस के भलाई के लिए। हाउएवर फिर भी रेवोल्यूशनरीज बिलीव करते थे, उनका विश्वास था क्रांतिकारियों का, that the British could be driven out of India. British को केवल कैसे निकाला जा सकता है? थ्रू फोर्स। अब रेवोल्यूशनरीज का क्या था, जो क्रांतिकारी थे ना, ये ये मानते थे कि भाई ब्रिटिश प्यार से तो जाएंगे नहीं, कि अगर हमसे कहेंगे कि आप चले जाओ भाई हमारा देश छोड़ के, ऐसे थोड़ी चले जाएंगे, आप हम पे अत्याचार मत करो, ऐसे थोड़ी छोड़ देंगे अत्याचार करना ये, तो कह रहे इनको तो फोर्स से ही भगाना पड़ेगा। अब अरबिंदो घोष हो गए, वीर सावरकर हो गए, अजीत सिंह हो गए, they were the early revolutionaries, इनके नाम आपको याद होने चाहिए। Some of them were later Arrested and hanged कुछ को तो बाद में अरेस्ट भी कर लिया गया था और उनको लटका भी दिया गया था फांसी पर। रोल ऑफ महात्मा गांधी, अब महात्मा गांधी का इन सब में क्या रोल था? हुआ क्या, Mahatma Gandhi has studied law in England. Mahatma Gandhi ने इंग्लैंड में क्या किया, स्टडी करी थी, किसकी कानून की पढ़ाई पढ़ी थी उन्होंने, स्टडी करी थी लॉ की। एंड there after उसके बाद ही had move to South Africa to participate it practice it. और उन्होंने फिर वकालत की प्रैक्टिस करने के लिए वो कहाँ चले गए थे, साउथ अफ्रीका चले गए थे। वाइल इन साउथ अफ्रीका, फिर साउथ अफ्रीका में क्या हुआ कि was appalled at the radical racial discrimination. अब उनको वहाँ दिखाई दिया कि भैया रंग भेदभाव हो रहा है, उनके साथ भी हुआ था, तो ही प्रोटेस्टेड अगेंस्ट इट. उन्होंने इसके खिलाफ प्रोटेस्ट किया और सत्याग्रह किया, नॉन वायलेंस किया। अब सत्याग्रह और नॉन वायलेंस मूवमेंट क्या था? सत्याग्रह मतलब सत्य के लिए आग्रह करना, नॉन वायलेंस मतलब क्या होता है कि आपको लड़ना नहीं है, मारना नहीं है किसी को अपनी बात समझाने के लिए। Once when Gandhi ji was travelling by train, ये बहुत इंपॉर्टेंट किस्सा है। एक बार क्या हुआ, गांधी जी जो थे ट्रेन में ट्रैवल कर रहे थे, फर्स्ट क्लास में कंपार्टमेंट में वो थे साउथ अफ्रीका में। He was thrown out of the platform, उनको प्लेटफॉर्म से, प्लेटफॉर्म पे फेंक दिया गया, एक तरीके से निकाल दिया गया ट्रेन में से, just because he was an Indian. और कारण क्या था कि आप केवल भारतीय हैं, यही एक है और आपका गलती था। Even though he had a valid ticket, उनके पास वैलिड टिकट था, लेकिन फिर भी उनको निकाल दिया गया था। Indians were not allowed to travel in the first class compartments, Indians को अलाउड ही नहीं था उस समय फर्स्ट क्लास कंपार्टमेंट में आप सफ़र करना। अंडर his leadership, अपनी लीडरशिप जब वो स्टार्ट करते हैं, the last phase of our freedom struggle after the return to India, जब वो इंडिया वापस आते हैं 1915 में। अब वो आते हैं 1915 में इंडिया। अब इंडिया आते हैं तो ट्रैवल करते हैं थ्रू आउट द कंट्री, पूरी कंट्री में वो ट्रैवल करते हैं, अंडरस्टैंड समझने की कोशिश करते हैं, प्रॉब्लम्स जो भी फेस की जा रही हैं लोगों के द्वारा, वो बिल्कुल शॉक रह जाते हैं। He was shocked at the condition of the poor, वो गरीबों की कंडीशन देख कर एकदम शॉक रह जाते हैं। He fought against both the British as well as the certain social and religious evil practices of the people. वो दोनों के खिलाफ लड़ाई लड़ते हैं, जो समाज में गलत चीज़ें हो रही हैं उसके खिलाफ भी लड़ते हैं, ब्रिटिश के खिलाफ तो वो लड़ ही रहे होते हैं, जो भी रिलीजियस होता नहीं था, जैसे औरतों को बचपन में ही शादी करा दो तो एक गलत रिलीजियस प्रैक्टिस है। He asked the people to protest against unjust law. उन्होंने लोगों से कहा कि भाई जो गलत तुम्हारे साथ हो रहा है, अनजस्ट लॉ है, अनजस्ट कानून है, उनके खिलाफ आप बोलिए, जो भी ब्रिटिश गवर्नमेंट ने बुलाया है। फिर होता है जलियांवाला बाग हत्याकांड, नरसंहार, बहुत सारे लोगों को एक साथ मार दिया जाता है इसमें, हिंदुस्तानियों को। On April thirteen nineteen nineteen many people had gathered at Jallianwala Bagh. बहुत सारे लोग जो हैं जलियांवाला बाग में आके इकट्ठा होते हैं एक पार्क में with a high walled boundary, जिसकी बाउंड्री बहुत ऊंची होती है in Amritsar. For a public meeting के लिए लोग इकट्ठे होते हैं। अब ब्रिटिश ऑफिसर, एक ब्रिटिश ऑफिसर होते हैं general Dyer and his man, उनके जो आदमी होते हैं वो ब्लॉक कर देते हैं the only entrance of the park. Park की एक ही जाने की एंट्रेंस होती है, उसको भी ये लोग ब्लॉक कर देते हैं। Hundreds of man and women and children were killed, सबको मार दिया जाता है।
और बहुत सारे लोग जो है घायल भी होते हैं। This incident came to be known as Jallianwala Bagh. इस इंसिडेंट को जलियांवाला बाग इंसिडेंट या मैसकेयर बोलते हैं। मैसकेयर मतलब नरसंहार। जनरल डायर ने एक साथ इन सभी लोगों पर गोली चलवा दी थी। The whole country was shock, पूरा देश जो है बिल्कुल शॉक में रह जाता है एट दिस इंसिडेंट. इस इंसिडेंट पे all Indian leader protested against this horrible act. जितने भी इंडियन लीडर्स होते हैं इसके खिलाफ प्रोटेस्ट करते हैं। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट क्या था? 1920 में क्या होता है, Gandhi ji launch the non cooperation movement. Gandhi ji non cooperation movement को लॉन्च करते हैं। Gandhi ji asked the people to disobey the British. Gandhi ji कहते हैं ब्रिटिश की बात नहीं माननी है, आप लॉ को पीसफुली मतलब मना कर दो मानने से, और उन्होंने जो कानून बनाए पीसफुली, लेकिन मारधाड़ नहीं करनी है। Many students stopped attending schools and colleges. बहुत सारे बच्चों ने तो स्कूल कॉलेजेस जाना ही बंद कर दिया, स्टॉप कर दिया। मैनी इंडियंस ने रिज़ाइन कर दिया अपनी गवर्नमेंट पोस्ट से। Indian lawyers began boycotting courts. Indian lawyers ने कोर्ट में जाना बंद कर दिया, बाइकॉट कर दिया एक तरीके से। And it was a peaceful protest, एक शांतिपूर्ण प्रोटेस्ट था। Gandhi ji has desired, Gandhi ji की इच्छा थी। फिर भी क्या हुआ कि had to call off the movement in 1922। 1922 में उन्हें अपना मूवमेंट वापस लेना पड़ा। हुआ क्या, some people set fire police station in Chaura Chauri, जो कि उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में एक जगह है चोरा चोरी, वहाँ पर एक पुलिस स्टेशन में लोगों ने आग लगा दी। अब गांधी जी को तो सब समझ नहीं आ रहा था। गांधी जी ने कहा ये तो बदतमीजी, ये तो बहुत गलत बात हो गई है, मैं कह रहा हूँ हमें मारधाड़ नहीं करनी है, पीसफुली करना है, लेकिन फिर भी आपने आग लगा दी और उसमें 22 लोग मर गए, पुलिसमैन मर गए। गांधी जी शॉक्ड रह गए। उन्होंने कहा ठीक है भाई, मैं भी अपना इस मूवमेंट को वापस लेता हूँ, तुम्हें मेरी बात सुननी तो है नहीं, ठीक है। तो Gandhi ji withdraw the movement. Soon after this Gandhi ji was arrested. इसके तुरंत बाद गांधी जी को भी अरेस्ट कर लिया गया, जेल भेज दिया गया। During this movement many leaders has joined Gandhi ji. अब इस जो गांधी जी इस मूवमेंट में थे, इसके में गांधी जी को बहुत सारे लीडर्स ने भी ज्वाइन किया। अमंग देम वर जलिया जवाहरलाल नेहरू थे, राजेंद्र प्रसाद थे, मोतीलाल नेहरू थे, मौलाना आज़ाद थे, चित्तरंजन दास थे एंड सी राजगोपालाचारी थे। सब लोगों ने गांधी जी को ज्वाइन कर लिया था। फिर आता है साइमन कमीशन। ये क्या था भाई, since the law and order situation at that time was getting out of control, उस समय कानून व्यवस्था बिल्कुल आउट ऑफ कंट्रोल हो गई थी, लोग मारधाड़ पर उतर आए थे। तो क्या हुआ, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने डिसाइड किया टू मेक सम चेंजेस, कोई भैया कुछ बदलाव तो करना पड़ेगा भाई, नहीं तो ये तो बहुत मुश्किल हो जाएगी रोज़ की। तो it appointed the Simon Commission in 1927। 1927 में साइमन कमीशन को अपॉइंट किया गया as there were no Indian in the commission. अब हुआ क्या, साइमन कमीशन समथिंग समझ लो कुछ लोगों का ग्रुप है जो यहाँ के कानून व्यवस्था को ठीक करने के लिए बनाया गया, लेकिन उसमें कोई भी इंडियन था ही नहीं। वो अंग्रेज़ों का ही एक ग्रुप आया हमारे कानून व्यवस्था को ठीक करने के लिए, हमारी लॉ व्यवस्था को ठीक करने के लिए। तो Congress decided to boycott it. Congress ने कहा नहीं, इसको तो नहीं मानेंगे, हम ही नहीं है, हमारे लिए बनाया जा रहा है, हमारे लिए है साइमन कमीशन, हम में से इसमें कोई है नहीं। When the commission arrived in India, जब आता है 1928 में, it was greeted by the slogan like Simon go back. सब लोगों ने बोला साइमन वापस जाओ यहाँ से। A new group of revolutionaries such as Bhagat Singh, Raghu, Rajguru, Sukhdev, Chandrashekhar Azad and B K Dutt became active during this time. अब इस समय ये लोग सब एक्टिव हो गए थे।
सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट अब ये क्या था? इन दिसंबर 1929 में क्या होता है? कांग्रेस डिमांड करती है पूर्ण स्वराज की। कहती है कांग्रेस, अब हमें थोड़ी बहुत इंडिपेंडेंस नहीं चाहिए, अब हमें कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहिए, आप जाइए हमारा देश छोड़कर, हम खुद संभाल लेंगे अपना देश। फ्रॉम द ब्रिटिश गवर्नमेंट से हमको कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहिए। 1930 क्या होता है? सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट स्टार्ट होता है under the leadership of Gandhi ji. His march to Dandi, अब वो डांडी यात्रा करते हैं, बिल्कुल एक विलेज है कोस्टल गुजरात में, मतलब गुजरात में समुद्र के किनारे, वहाँ उस जगह ये लोग जाते हैं, डांडी यात्रा करते हैं, इसको ही डांडी मार्च कहा जाता है। Gandhi ji made salt there, broke the salt law. अब अंग्रेज़ों ने कानून बनाया था कि ये हिंदुस्तानी नमक नहीं बना सकते, नमक घर घर में खाया जाता है। गांधी जी ने कहा नहीं सुनेंगे तुम्हारी, तुम इतना हम पर हावी हो रहे हो एक तरीके से, हम तो बनाएंगे नमक। तो गांधी जी ने क्या किया, डांडी यात्रा करी, लोगों को अपने साथ लेते चले और वहाँ पर जाके उन्होंने नमक बना लिया। तो Indians were prohibited to make और सेल सॉल्ट, इंडियंस को रोक दिया गया था कि आप सॉल्ट बनाएंगे भी नहीं और बेचेंगे भी नहीं। It was a huge success, ये बहुत बड़ी सक्सेस थी क्योंकि गांधी जी तो चले गए और उन्होंने बना भी लिया और लोगों ने उन्हें ज्वाइन भी किया। So many such merchants were organised all over the country. बहुत सारे जो हैं इस तरीके से मार्चेस, not march, marches हुए थे, बहुत सारे लोगों ने मतलब एक तरीके से मार्च नहीं निकालते, जैसे बहुत सारे लोग इकट्ठे होके जो निकालते हैं जुलूस जैसे टाइप, वो निकाला। The British responded by arresting the leaders and hundreds of people. अब ब्रिटिश ने करना क्या था, इसके बाद इन्होंने ब्रिटिश ने बहुत सारे लीडर्स को और बहुत सारे लोगों को अरेस्ट कर लिया। बट इवेंचुअली क्या हुआ, धीरे धीरे they were forced to introduce some reforms. उनको धीरे धीरे उन्होंने कुछ रिफॉर्म्स, बदलाव भी किए इन गवर्नमेंट में, सरकार में अपनी। In 1937 elections were held in the province in India. 1937 में इलेक्शन होते हैं। The Congress won the most of the provinces. जैसे आज स्टेट होते हैं तब प्रोविंसेस होते थे, ठीक है, प्रांत हुआ करते थे। तो बहुत सारी जगह कांग्रेस जीत गई and was allowed to take part in government. अब जीत गई तो इन्होंने गवर्नमेंट में पार्टिसिपेट भी किया। अब आप बन गए ना उसी सरकार का हिस्सा। However the real power still remained with the British. Real power तो ब्रिटिश में रहती थी, फिर भी हमारे कुछ आदमी सरकार में पहुंच गए थे। अब क्विट इंडिया मूवमेंट, भारत छोड़ो आंदोलन। इन 1942 गांधी जी ने लॉन्च किया था क्विट इंडिया मूवमेंट को और डिमांड की थी कंप्लीट freedom की फॉर इंडिया। उन्होंने कहा नहीं भाई, पूरी freedom हमको चाहिए इंडिया के लिए। He asked the people do or die. Gandhi ji ने कहा या तो करो या तो मरो। तो in their attempt to throw the British out of the country many leaders were jailed. अभी बहुत सारे लीडर्स को you know jail में डाल दिया गया। रोल ऑफ सुभाष चंद्र बोस क्या था भाई, during the same time Subhash Chandra Bose जो थे also called Netaji raise the national army. उन्होंने क्या किया, एक नेशनल आर्मी बना ली और द आज़ाद हिंद फौज बना ली इन साउथ ईस्ट एशिया में। It battle cry was Jai Hind. उनका नारा क्या था, जय हिंद। नेताजी इस फेमस स्लोगन था give me blood and I will give you freedom. तो मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। India was wins freedom. अब फाइनली इंडिया जो है वो जीत जाती है। होता क्या है, हमें स्वतंत्रता मिल जाती है। सेकेंड वर्ल्ड वॉर एंडेड होता है 1945 में, द्वितीय विश्व युद्ध।
1945 में एंड होता है। आफ्टर द वॉर जब युद्ध खत्म हो जाता है the British government agreed to leave India. युद्ध खत्म हो जाता है, ब्रिटिश गवर्नमेंट मान जाती है कि ठीक है हम इंडिया छोड़ देते हैं। However Muslim leaders demand करते हैं separate Muslim state of Pakistan की। यहीं से जब ये छोड़ने वाले थे तब पाकिस्तान की डिमांड शुरू हो गई थी और ब्रिटिश एग्री हो गए थे इस डिमांड को पूरा करने के लिए। उन्होंने डिसाइड किया कि हम कंट्री को दो हिस्सों में बांट देंगे, इंडिया और पाकिस्तान में। फाइनली इंडिया को उसका freedom मिल जाता है 15 अगस्त 1947 में। जवाहरलाल नेहरू पहले प्रधानमंत्री बनते हैं और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद पहले प्रेसिडेंट बनते हैं, राष्ट्रपति बनते हैं। ऑन दिस हिस्टोरिक ओकेजन क्या होता है, जवाहरलाल नेहरू कहते हैं at the stroke of midnight, जब आधी रात होगी, बारह बजेंगे, व्हेन द वर्ल्ड स्लीप, जब दुनिया सो रही होगी, India will awake to life and freedom, Bharat जागेगा। क्या किसमें, मतलब भारत को मिलेगा एक खुली और आज़ाद ज़िंदगी। बस इतना ही था हमारा ये चैप्टर। अगर चैप्टर अच्छा लगे तो ज़रूर बताइएगा, लाइक कीजिएगा और ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है अच्छे से याद कर लीजिएगा।